आज हम लोग करवाने वाले हैं अपमें डॉमिनार की 20,000 किलोमेटर वाले सर्विस और 20,000 किलोमेटर हलांगी पूरे नहीं हुआ ठाराँदार शैसुल संथिंग उच होगा है लेकिन मेरे को क्या है कि ट्रिक पे जाना है तो मैं सुझा है कि पहले करवा देते हैं बाइक को रेडी करके लेके जाएंगे तो दिमाग वे एक सटिफेक्शन रहती है कि रस्ते में कुछ खोगा नहीं को दिक्कत नहीं आनी जी इसलिए थोड़ा सा पहले सर्विस करवा रहे है तो अभी बाइकों में खड़ा कर दिया है अपनी जहांतों का काम होना है और यह मौबना निकाल गया है और हम इसका अब हम इसका टैंक खुलेंगा खोड़े तक घिकते हैं अब लोगे दिखाते हैं इवर। सबसे बड़ा नुकसान यह इसके दोनों तरफ से साफ करना पड़ता है इसको बहुत जादा बहुत जल्दी गंदा हो जाता है कि टैंक का कवर इसको खोल दिया और अभी टैंक खुलेगा कि भाई यार देखो मिट्टी देखो क्या खत्रवां मिट्टी बड़ी है ऐसा लोग जाए रेकिस्तान में से इसको निकाल के लाया हूं मैं कहीं से कोई नहीं आज इसकी पर साफ सोफाई करवा देंगे इसको धंसे ना इसको रानी सुंदरा मना देना अपन में कि अभी इसक यह फिल्टर नेखला एर फिल्टर तो दोस्तों एर फिल्टर का फाल कुछ ऐसा हो जाता हर बाद जब यह 5000 किलोमेटर के बाद में इसको चेंज कर आद तो वैसे कंपनी बोलते हैं दहजार की लेकिन अपने को रिस्क नहीं लेने का तो इतनी को महंगी आइटम है नहीं सो जल्दी जल्दी करवा दो इसको ठीक मतलब चेंज करवा दो अपने गाड़ी के लिए सही रहता है तो लाइफ में पहली बार मैं इस वाले पार्ट को निकलता हुआ देखूँगा यह जो क्या है यह रवड का है ओके अची भर बहुत गंदा हुआ पड़ा है यह हमारी बाइट की आंतड़ियां जो कि सारी सावी बाहर निकल चुकी है है मैं यहाँ पे भी इसका है यह यह यहाँ पे इसका जो फोटेल वोडी है यह अभी इसको देखने करने ज़रूद है अगर हुई इसको इसको लिए अगर नहीं हो अगर यह साफ पड़ावा क्योंकि यह दैंटीर को फिल्टर टाइम तो टाइम में पांच-पांच-पांच-बाद में चेंज करवाता रहता हूं तो आई होब कि यह ज़्यादा गंदा ना हो भाई देखते हैं अभी जब खोलेंगे तब पता लगएगा अब बाखी का सहरा पार्ड तो खोल दिया अब बार ही है फ्रक बडिकित्रीप Works को निकालना थोड़ा से स्ट्रेगल वाला काम लेकिन इतना पता है कि वह निकाल लें है गया रखेंगा impossible कि परोhes को करना कि पर लगाट Banks काfter है यह लिज़ते हैं वह कुलना पड़ेगा तो कि तो हमने यहां पे थरोटल बाड़ी को निकार ले दोनगी धीन जादा गंदी निहीं है भी आधा भार अम तो इसके जो स्प्रेय होती है वो अभी भाया लेने गए है उसके बाद में इसको साफ करेंगे तो दोस्तों यह देखिक कारवुरेटर एंड ऑगे अब इसके सफाई होगी अभी हम लोग इसके थ्रोटल बॉड़ी को क्लीन करते हैं और उसके बाद में आपको बिफोर और आफर दोनों चीजें दिखा हुआ कि इसको साफ करने के बाद में यह कैसी लगती है पहले कैसी लगती थी अजी तो कारवुरेटर बिल्कुल हो चुक है साथ वीडियो में शायद पता नहीं लग रहा हुगा परिन अभी आपको स्क्रीन पे फोटो इसके दिखाई देरेगी बिफोर और आफ्टर की तो आप थोड़ा आइडिया लगा सकते हो कितना पहले गंदा था और अभी कितन श्काली का इसको सफ किया गया है अब यह ससकर एक बार फिट करता हैं विक कर ने के बाद में आप लोगों को आदिकरवाई बताते हैं इस इस कारवुरेटर को आप अब इस था थ्रॉटल बोडी को फिर से दोबार इसके लाफ पिट कर दिया जा रहा है जैसे कि इसको पहल इसका फ़र आझेए नहीं किलमेटर होने नहीं है लेकिं林 काम जूड़ा सा पहले श्रील हैस funded है जो जड़ोरी चैंजर करें और भेसे इसके सोड़ी जिक्कत आ और यहां रही थी तो श्रूसे मनें ज़ ज़्यादा जो कि मतलब सबसे ज़्यादा जरूरी थी चीज वहादी इसकी हमें थल बोडी की WordPress और धinya June करवाने के बाद में आसब पाइटी जो स्मूर्ण सबसे पहला जो दिक्कत आ रही थी मेरे को इसके ब्रेक्स के अंदर तो ब्रेक के अंदर यह दिक्कत थी के पीछे वाला ब्रेक्स के अंदर बहुत दिक्कत आ रही थी मुझे लगते ही नहीं आप यह मानो तो एक तो हमने में जो चेंज करवाया है वह यह इसका एंड जे सेगंड तिंग के इसकी फ्रॉटल बाडी क्लीन हो जुकित होड़ बाड़ी क्लीन करने के बाद वाद वाइक क पर्फॉर्मेंस है जो इसका पिकप है जो इसकी स्मूदनेस है इंजन की वो सारी के सारी मतलब मक्षन हो चुका है बहुत ही बढ़िया तो अभी एक वार इसको थोड़ा था खेंचते हैं बाइक की थोड़ी सुरफतार बढ़ाते हैं और आप लोगों बताते हैं आप भी फिल्डाओ है क्या मतलब पिक उप में आगा एक फ्कविया को टोटा और हम हम इसको खेंचते हैं गेर कुछण करेंगे जोसह हैं अ क्या था करेंगे सीरिसली मज़ा आगा ऐसा लए जैसे मतलब मैं जब तुसको नई नवेली बाइक को ले गया था ना दो साल पहले लगवा थाइसाल हो चुके है तो थाइसाल पहले जैसी इसकी पावर थी आज सेम वही चीज मेरे को फील हो रही है सेम तुसेम तो हमने इसके एक और चेंज कर करवाता ही करवाता हूं इसके बाद में अपने थॉटल बाडी के उपर तादा फरक ने पड़ता काफी सही रहती है तो हम लोग जाएंगे टोल प्लाजा तक टोल प्लाजा से वापिस घूम के आएंगे यू टर मारेंगे और रस्ते में एक जगह है वहां पर रुपते हैं यह देखिए ब्रेकिंग अभी देखिए 70 स्पीड आना और यह देखिए क्या बात है अब हम जारा आहिस्ता जलते हैं और बात करते हैं बाइक की सर्विस के बारे में तो जो में इसकी में दिक्कत थी ब्रेकिंग की हमने ब्रेकिंग इसकी ठीक करवा ली है पीछे वाला टायर में तो हमने वो चेंज करवा लिया है तूसरा हमने इसका ऑईल फिल् बढ़ी बात है कि मैंने इसके अंदर इंजन ओई चेंज किया है तो इंजन ओई जो मैंने डाला है इसके अंदर शेल का 5W 30 तो मैंने 5W 30 डाल दिया तो यह 30 वाला ग्रेड है ना यह थोड़ा सा कम रहे गाए 40 वे चाहिए था मुझे कोई दिकत नहीं इसको यूज करते हैं कुछ दिनों तक और इसका कैसा रिस्पॉंस रहता है वो भी आपको आने वाली वीडियो के अंदर पता जिल जाएगा तो इसका जो टोटल खर्चा आया है अपने को सर्विसिंग करवाने का 20,000 किलोमेटर के सर्विस करवाने का सब लो केर करके रखता हूं बहुत संभाल के बाइक को रखता हूं आप लोगों को बता देते हैं कि अंदर टूटल खर्चा कितना है की सर्विसिंग में अपने वह खर्चा आया है जी अलगबग लगबग ट्वन्टी टू हंड्रड से पत्ची सो रुपए तक मतलब 2200 से पत्ची चेंज करवाया है और इसके ब्रेक कुछ काम करवाया ब्रेक पैड काफी सही पड़े थे और उन्हों ने बस उसको फोड़ा सा मतलब सही करने वाला था उन्हों जैसे किया मैं उसकी डूडियो नहीं बना पाया क्योंकि मेरे थोड़ों ऑफिस के काम भी चलते थे तो मैं मेरा कह Chinese कर दिया उसके बार में इसके ठोड़ा सा अधर हमने ब्रेक को CO baru कि और इसके शुकर कैसे हैं यह बहुत सही पढ़े आभी तक शुकर में कोई नियुक्त हूई हमने फ़रंट वाले डिस्क है और और ऑल में altri बिल्कुल भी और जो बिल्कुल निसेसरी थी ना हमने सिर्फ वही चेंज करवाया है दूसरी बात के अपना खर्चा कितना आया बाइक की सरीज करवाने में दोस्तों खर्चा आया है लगबग बारा सुरुपे का अपना मोबिल ऑइल अपर डैट हंडर्ड रुपीज का हंड है 60 ऑ 70 इतने के असपास कदा आ उर 10 वन थाउज़नें रुप oppose को और मोझे पू՛ा भी ना मैंने नेगोशेट सब्सेया अपनों को व्ल्कूर आप वह hemen अपने और फ्रत second क्या पादा कर्वें 오र या अच्छे न preventing आनुख झाल झाल झाल